पिछले कुछ समय से ऐसा देखा गया है कि लोग अपनी दुकान और इस्टॉल का नाम अजीबो गरीब तरीखे से रखने लगे हैं कोई अपने डिगरी के नाम पर चाय की दुकान खोल रहा है तो कोई इश्क में धोखा खाने के बाद बेवफा नाम से दुकान चला रहा है अब नई खबर और नई तस्वीर हम आपको बिहार के मध्यपुरा जिले की दिखाने जा रहे हैं मध्यपुरा में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है यहां एक व्यक्ति ने अपने स्टॉल का नाम इंटरनेट की स्पीट 5G पाने पूरी रखा है खास मसाले से तयार गोलगपा के लोग ऐसे दिवाने होते हैं कि शाम को ठेला लगते हैं खाने बालों की लंबी लाइन लग जाती है और यही कारण है कि महस चार घंटे में ही वो हर रोज 4,000 से भी जादा गोलगपा बेच लेता है उसकी इस बिकरी से आप सहच अंदाजा लगा सकते हैं कि इसके गोलगपा के लोग कितने दिवाने हैं चार घंटे में 4,000 गोलगपा बेच लेना कोई आम बात नहीं है खास बात ये है कि इस दुकान के युनीक नाम को देख कर भी लोग यहां चले आते हैं और पानी पूरी का लुथ उठाते हैं दरसल जिला मुख्याले के कॉलेज जोग पर रोजाना शाम के साठे चार बजे 5G गोलगपा का स्टॉल लगता है स्टॉल लगाने बाले ने बताया कि वो उत्तरप्रदेश का निवासी है और मधिपूरा में बीते कुछ वर्षों से गोलगपा बेचता है नाम है राम लखन पहले टोले मुहलों में घूम घूम कर गोलगपा बेचा करता था लेकिन समय के साथ इंटरनेट नेटवर्क की तरह उसने खुद को अपडेट किया और 5G पानी पूरी वाले के नाम से एक ठेला शहर की कॉलेज चौक पर लगाना शुरू कर दिया जहां इन दिनों लोगों की काफी भीर जूट रही है कहा जाता है कि राम लखन के इस प्रयास ने रंग दिखाना शुरू किया और आज उसकी कमाई अच्छी खासी हो जाती है अब पानी पूरी का ये ठेला लगाने वाले राम लखन ने बताया कि उसके द्वारा खुद से तयार किये गए गुप्त फॉर्मूले वाला मसाला है जिसे मिला कर वो पानी पूरी बनाता है और ये मसाला आपको मार्केट में कहीं और नहीं मिलेगा क्योंकि वो इसे खुद से ही बनाता है यहां खटा और मीठा दो फ्लेवर के गुल गप्पे मिलते हैं राम लखन बताते हैं कि वो 10 रुपय में 5 गुल गप्पे लोगों को खिलाते हैं रोजाना शाम के 4 बजे से रात के 10 बजे तक वो ठिला लगाते हैं और 4-5 घंटे में ही 4000 से अधिक गुल गप्पा बेच लेते हैं इन दिनों पानी पूरी के अलाबा दही पूरी भी बेचना शुरू कर दिया है दही पूरी 20 रुपय का एक प्लेट खिलाता है जिसमें 8 पीस होते हैं यहां से लोग पारसल भी अब तो कराने लगे हैं जिसके बाद राम लखा जो की अपना ठिला लगाता है उसकी खूब विक्री हो रही है बेहर में पिछले कुछ महीनों या फिर कहले कि कुछ सालों से जब से चाय वाले का ट्रिंड शुरू हुआ है बेरोजगार चाय वाला तो डिगरी धारी चाय वाला, ग्रेजुएट चाय वाला और कई प्रकार के अन्य नाम भी मार्केट में रख करके लोग अपने स्टॉल को खूल रहे हैं, पढ़ाई करने बाले लड़के भी हैं और इसमें अनपढ़ लोग भी हैं, कई तो अपने ठेले का नाम अनपढ़ चाय वाला भी रख चुके हैं, अब ऐसे में मध्यपूरा के इसे श्रक्स की चर्चा इसलिए हो रही है, क्योंकि 4 गंटे में 4000 पानी पूब भा रहे हैं, बने रहे हैं लाइप सिटीज के साथ, जदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लीजिए